Hello everyone, welcome to my channel Asha's lifestyle. आज हम शेयर करेंगे कंजक का खाना, नवरात्रि नवमी का जो हम खाना बनाते हैं वो खाना आज हम शेयर करेंगे। यहाँ पे मैंने तीन रेसिपी शेयर करी है, चने और पूरी एंड हलवा। तो आज हम इसी की रेसिपी शेयर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पे चने की रेसिपी शेयर करेंगे। मैं एक्चुअली चना सूखा नहीं बनाती, तो चलिए आज इसकी रेसिपी देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने ओवरनाइट चना को पानी में भिगो के रख दिया था। फिर मैंने इसको एक बार साफ़ पानी से धो लिया, because इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाता है। फिर धो के मैंने इसको निकाल लिया है पानी से और अब हम इसको यहाँ पे बॉईल करने के लिए रखेंगे कुकर में। दो से तीन सीटी में ये अच्छा खासा बॉईल हो जाता है। तो यहाँ पे हमने कुकर ले लिया और अब ये सारे चने मैं इसमें ट्रांसफ़र कर दूँगी और इसमें अब हम डाल देंगे पानी और फिर पानी के बाद हम इसमें डालेंगे दो आलू। जी हाँ, इसमें चने में मैं दो आलू भी डालती हूँ, बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनती है ये। तो यहाँ दो आलू मैंने डाल दिया है और नमक डाल के इसको उबाल लिया है दो तीन सीटी में। तो ये देखिए मैंने पानी से अब इसको अलग कर दिया है। ये काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। देखिए मैं आपको दबा के दिखाती हूँ, तीन सीटी में ये काफ़ी अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब यहाँ पे मैंने आलू को साइड कर दिया और इसको हम छील लेते हैं। और ये सब्ज़ी में मैंने ज़्यादा कुछ मसाले नहीं डाले, ओनली इसमें हरी मिर्च, आलू। तो आलू को हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और मैंने दो हरी मिर्च काटी है और हमें वो चना लेना है। बस ओनली ये तीन इंग्रेडिएंट्स है, बाकी सूखे मसाले हैं। तो यहाँ पे हमने कुकर में तेल चढ़ा दिया है। जब तक तेल गर्म होगा तब तक हम इस चने को थोड़ा सा मसल लेते हैं, because हमें आधा चना मोटा ही रखना है और आधा चना इस तरीके से मसल ले तो इसकी ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनती है। तो ये देखिए मैंने आधा चना को मसल लिया है, मैश कर लिया है। और यहाँ पे तेल गर्म हो गया तब तक तो हमने सबसे पहले जीरा डाल दिया इसमें। और अब हम ये आलू और हरी मिर्च को थोड़ी देर के लिए डाल देंगे तेल में, एक से दो मिनट पकाएंगे, because आलू बॉयल है तो ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो बस इसी तरीके से अब वो होगा पाँच मिनट। देखिए ये हो गया। अब हम डालेंगे हल्दी। हल्दी के बाद हम यहाँ पे इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और फिर हम डालेंगे अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर से थोड़ा खट्टा खट्टा टेस्ट अच्छा आएगा सब्जी में, तो अमचूर पाउडर। और व्रत वाली सब्जी है, मतलब भगवान को भोग लगानी है तो हमें इसमें ज़्यादा कुछ ऐसी चीज़ें नहीं डालनी है, लहसुन प्याज तो बिल्कुल भी नहीं। तो इसमें अमचूर पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर और थोड़ा सा नमक डाला मैंने सूखे मसाले में। लाल मिर्च मैंने नहीं डाली है because मैंने हरी मिर्च डाली है। अगर आप लोग को लाल मिर्च अच्छी लगती है तो आप वो भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है और चने डाल दिया है और बस इसको अब अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे सूखा। ये देखिए ये अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम यहाँ पे इसमें पानी डालेंगे।
पानी इसलिए डालेंगे बिकॉज़ हमें ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनानी है। मैं सूखे चने नहीं बनाती हूँ कंजकों के लिए। मैं नवमी में ये ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाती हूँ और ये सब्ज़ी मैंने मेरी मम्मी से सीखी है। तो ये देखिए, ये अब थोड़ा बॉईल हो के इसकी ग्रेवी बहुत अच्छी गाढ़ी सी हो जाएगी। तो चलिए, ये सब्ज़ी तो ऑलमोस्ट बन चुकी है। तो अब हम बनाते हैं सेकेंड आइटम। तो यहाँ पे मैंने आटा लिया है और आटे में मैंने नमक डाल दिया है और थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे हम, बस। और इसको एक बार मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और अब यहाँ पे हम देंगे मोयन घी का। तो मैंने घी को गर्म करके रख लिया था साइड में और ये गर्म घी मैंने इसमें अब डाल दिया है। और अब इस आटे को अच्छे से मोयन कर, मोयन में मिक्स कर लेंगे, मतलब अच्छा सा मोयन दे देंगे इस तरीके से कि ये लड्डू बन सके अच्छा सा। तो अब हम पानी लेंगे और पानी की मदद से आटे को अच्छे से गूंथ लेंगे। बहुत ही हमें ना सॉफ्ट गूंथना है ना ज़्यादा हार्ड, एकदम नॉर्मल आटा। ये देखिए, और बस इसको अब ढक के रख देंगे। और यहाँ मैंने थोड़ा सा ऑयल इसलिए लिया बिकॉज़ मैं सूखे आटे से पूड़ी नहीं बेलूँगी, मैं ऑयल से बेलती हूँ पूड़ी, क्योंकि ऑयल से बेलने से एक प्रॉफिट है, ऑयल पूड़ी के अंदर ज़्यादा तेल नहीं भरता अगर आप ऑयल से बेलेंगे तो। ये देखिए मैंने पूड़ी बेल के रख ली बहुत सारी और अब हम फ्राई करते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी फूल रही है। और बस इस तरीके का कलर होते ही हम इसे निकाल लेंगे। और इसी तरीके से मैंने बहुत सारी पूड़ी बना ली। ये देखिए काफ़ी अच्छी कलर आ रखी है। तो अब चलिए हम बनाते हैं थर्ड आइटम, सूजी का हलवा। तो यहाँ मैंने गर्म पानी में थोड़ा सा केसर डालकर साइड में रख दिया है।
और हम यहाँ पे कढ़ाई में घी डालेंगे और घी को थोड़ा मेल्ट होने देंगे।
और जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाए इस तरीके से, तो अब हम यहाँ पे सूजी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक कप सूजी। और सूजी को अब हमें गोल्डन ब्राउन होते तक इसको फ्राई करना है, लाइट गोल्डन, ज़्यादा हमें इसको जलाना नहीं है। तो ये तब तक थोड़ा फ्राई होगा। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। मैंने ड्राई फ्रूट्स को अलग से नहीं फ्राई किया है, इसमें डाल देने से थोड़ी जब सूजी पक जाए ना उसके बाद हमें ड्राई फ्रूट्स डालना है, बिकॉज़ ड्राई फ्रूट को हम ज़्यादा नहीं पकाते, वो जल जाते हैं इसीलिए। तो ये मैंने ड्राई फ्रूट डाल के एक मिनट और थोड़ा सा इसको पकाया है, तो ये हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे केसर वाला पानी। ये देखिए बहुत अच्छा कलर आ जाएगा इससे। और बस इसके बाद ये अच्छे से मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे डाल देंगे पानी। सूजी में हमने एक कप सूजी लिया है तो हम हाफ कप या थ्री फोर्थ कप पानी डाल सकते हैं। और बस इसको इस तरीके से मिक्स कर देंगे अच्छे से ताकि लम्स ना रहे।
और ये इसके बाद अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम डाल देंगे शुगर। जब पानी अच्छे से एब्जॉर्व कर ले वो तो हम शुगर डाल देंगे। शुगर मैंने हाफ़ कप ली है और अब इस शुगर को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे जब तक ये मेल्ट होगी। और ये देखिए अच्छे से ये मेल्ट हो रही है शुगर। तो हमारी ये हलवा भी अब ऑलमोस्ट बन कर रेडी हो गया है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपको मेरी तीनों रेसिपी से कौन सी रेसिपी अच्छी लगी है। एंड मिलते हैं फिर ऐसे ही अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।